आसम रियाज ने फिर एक बार प्रूफ कर दिया है कि एक सचा स्टार वही है जो सिर्फ और सिर्फ अपनी परसनालिटी अपनी रियालिटी के दम पर लोगों का दिल जीत सके और इसी वज़ा से आज फिर एक बार आसम रियाज सोशल मीडिया पर चा रहे हैं आसमान चू रहा है उनका ट्रेंड हलो एवरिवन मेरा नाम है नित्यांशी और वेल्कम टू फिल्क विंडो हमारी चैनल को लाइक शेर सिब्सक्राइब जरूर कीजिए और आप मुझे भी मेरे इंस्टिग्राम अकाउंट आंकर नित्यांशी पर फॉलो कर सकते हैं तो चलिए बताते हैं आपको कि आज फिर से आसम रियाज सोशल मीडिया पर क्यों ट्रेंड कर रहे हैं और एक्टरनल लव फॉर आसम है ये टाग लाइन जिसके चलते लोग आसम को बेशोमार प्यार दे रहे हैं तो लोगों का यही कहना है कि एटरनल लव फॉर आसम इस इस वाट आसम रियाज हैं विदिन जस्ट आयर इमेंस सपोर्ट और लव फैंस फैंस फ्रॉम एवरिवेर हम्मद 786 कहते हैं यहां पर आप देखिए कि यहां पर आप देखिए कि आसम रियाज जब भी कोई प्रोजेक्ट नहीं भी करते हैं चाहे वो म्यूजिक विडियो हो या कोई और इवेंट हो या कोई और शो हो कुछ ना करने के बावजूद भी लोग सोशल मीडिया पर आसम को वेशोमार प्यार देते हैं आए दिन हम ऐसा देखते हैं कि आसम रियाज सोशल मीडिया पर ट्रेंड करते हैं उनके लिए टाग लाइन्स जो हैं वो यूनो ट्रेंडिंग की जाती हैं और लोग उसमें पार्टिसिपेट करते हैं और भर भर कर अपना प्यार आसम रियाज को देते हैं यह सिर्फ इस वज़ा से है क्योंकि पिछले साल बिग बॉस 13 में आसम ने अपने परसनालिटी को जिस तरह से प्रिजेंट किया था जिस तरह से गेम खेला था टॉप टू में आये थे वो लोगों को इतना पसंद आया कि आज एक साल बाद भी लोग आसम को उसी वज़ा से इतना प्यार दे रहे हैं जैसा कि मैंने आपको कहा कि आए दिन आसम किसी वज़ा से सोचल मीडिया पर ट्रेंड करते हैं उनके लिए टाग लाइन्स चुरू की जाती हैं ट्वीट्स किये जाते हैं वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि लोग आसम को बेहत पसंद करते है देखते रहे है फिल्म मिंडो मैं हूनित्यांशी और आसम रियाज हो या बिग बॉस 13 या 14 के कोई भी और कंटेस्टन्स हो हम आपके लिए उनसे जुड़ी हर अपडेट यहां पर लेकर आते हैं सो स्टे टून्द